कौशाम्बी जिले में बड़ा फर्जीवाड़ा, स्वच्छताग्रही ने दो दर्जन लोगों से वसूला लाखों रुपए, पत्नी आंगनबाड़ी में कर रही गोलमाल, सेक्रेटरी की साठगांठ से हो रहा बड़ा खेल। यूपी के कौशाम्बी जिले से बड़े फर्जीवाड़े की खबर सामने आ रही है। जिले के थाना क्षेत्र सैनी के निन्दूरा गांव के स्वच्छता हितग्राही धीरेंद्र कुमार के कारनामों की पोल अब सबके सामने आ गई है। लेकिन चौंकाने वाली बात तो यह है कि जिले के जिम्मेदार अधिकारी कार्रवाई करने में टाल मटोल करते नजर आ रहे हैं। गौरतलब हो कि निन्दूरा गांव के स्वच्छताग्रही धीरेंद्र कुमार ने दो दर्जन गांव के लोगों से पंद्रह हजार से बीस हजार रुपए कॉलोनी के नाम पर ले रखा है। धीरेंद्र पात्र लोगों से भी दूसरी किश्त रुकवाने की धमकियां देता है और उनसे भी पंद्रह से बीस हजार रुपए वसूलता है। वहीं धीरेंद्र की पत्नी सुधा देवी उसी गांव में आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री के रूप में कार्यरत है और उस पर भी भ्रष्टाचार करने का आरोप ग्रामीणों ने लगाया है। आंगनबाड़ी के बारे में बताया जा रहा है कि वह गर्भवती महिलाओं के दिए जाने वाले सामान को अन्य जगहों पर बेचती है। गांव के समाज सेवी आशीष पासी ने धीरेंद्र की शिकायत मुख्यमंत्री पोर्टल पर किया है। जिले के डीएम व डीपीआरओ को भी किया है, लेकिन अभी तक जालसाज के खिलाफ कोई कार्यवाही नहीं हो सकी है। कौशाम्बी डीएम अमित सिंह से बार बार शिकायत करने पर भी टीम बनाकर जांच नहीं किया जा रहा है। वहीं सूत्रों की माने तो धीरेंद्र ने सेक्रेटरी और अन्य अधिकारियों से साठगांठ कर रखा है।
गर्भवती है आंगनबाड़ी स्कूल जब जाती है सुधा देवी ने
हम्म कुछ मिलता है उसको वहाँ से?
कुछ नहीं मिलता वापस कर देते हैं।
कोई घी या अनाज या
कुछ नहीं मिलता वापस कर देते हैं। बोलते हैं कुछ नहीं बबलू कुमार।
क्या नाम है तुम्हारा?
हम चाहते हैं कि जो धीरेन्द्र बैंक से पैसा निकलवा के लाभार्थियों के खाते से और बाहर निकल के पैसा जो उसीलता है पंद्रह से बीस बीस हज़ार, उसकी बैंक की सीसी कैमरे की जांच होनी चाहिए, ताकि ये जाते हैं तो बार बार क्यों जाते हैं, क्या करते हैं, सच्चाई जब बैंक की सीसी कैमरे की जांच होगी, या दुर्मा ग्रामीण बैंक है, अपना सैनिक ग्रामीण बैंक है, दो जगह बैंक है, इसमें जांच होनी चाहिए सीसी कैमरे की, तभी इसकी हकीकत का पता चल जाएगा।
आपका नाम?
मेरा नाम आशीष पासी रामसुख।
Dastak Bharat के लिए कौशाम्बी से मोहम्मद नावेद की रिपोर्ट।